किसी समय की बात है, एक हरे भरे गांव में जहां हरियाली छाई रहती थी, वहां एक विचित्र पेड़ खड़ा था। ये पेड़ जादुई था और उसके सेबों में अद्भुत शक्तियां थीं। गांव वाले उसे जादुई सेब का पेड़ कहते थे। पेड़ की शाखाएं हमेशा हरी भरी रहती थीं और उसके सेबों की सुगंध दूर दूर तक फैली रहती थी। लेकिन इस पेड़ की रक्षा करने के लिए गांव में एक विशेष किस्म की चिड़िया, जिसे tuni chidiya कहा जाता था, निवास करती थीं। tuni chidiya छोटे आकार की, रंग बिरंगी और बेहद सुंदर होती थीं। वे पेड़ के चारों ओर चक्कर लगाकर उसकी रक्षा करती थीं। वे अपने सुरमई गीतों और चहचहाहट से पेड़ की देखभाल करती थीं और उसकी जड़ों को सीधा रखते हुए उसे स्वस्थ बनाए रखती थीं। लेकिन जादुई पेड़ की शांति का बहुत समय तक कायम रहना मुश्किल था। आसपास के जंगलों में एक दुष्ट चील निवास करती थी, जिसका नाम काला था। काला चील के रूप में एक अत्यंत शक्तिशाली और चालाक शत्रु था। उसे हमेशा एक नई योजना सूझती रहती थी कि कैसे वह जादुई पेड़ को नष्ट कर दे और उसके सेबों को अपने कब्जे में ले ले। काला की योजना धीरे धीरे मूर्त रूप लेने लगी। उसने सोचा कि अगर वो टूनी चिड़ियों को अपने जाल में फंसा ले तो पेड़ की रक्षा करने वाला मुख्य बल समाप्त हो जाएगा। उसके पास एक जादुई kauwa था, जो उसकी हर योजना में उसकी मदद करता था। kauwa ने काला को बताया कि tuni chidiya बहुत चालाक होती हैं और उन्हें बहलाना आसान नहीं होगा, लेकिन ये भी कहा कि अगर वो एक विशेष जादुई जाल का इस्तेमाल करे तो उसे सफलता मिल सकती है। एक दिन जब चिड़ियां पेड़ के आसपास गा रही थीं, काला ने अपना जादुई जाल जंगल में छिपा दिया। जाल को देखकर ऐसा लगता था कि यह एक सुंदर रेशमी वस्त्र है, जिसमें रंग बिरंगे मोती लगे थे। जाल को देखकर चिड़ियां बहुत आकर्षित हुईं और उसकी ओर खींची चली आईं। जब चिड़ियां जाल के करीब पहुंची तो अचानक जाल का रंग बदल गया और वो एक शक्तिशाली बंधन में तब्दील हो गया। tuni chidiya जाल में फंस गईं और अब वे अपनी स्वतंत्रता खो चुकी थीं। काला ने इस स्थिति का लाभ उठाया और जादुई पेड़ की ओर बढ़ने लगा। पेड़ को देखने के बाद काला ने सोचा कि अब उसे आसानी से सेब प्राप्त हो जाएंगे, लेकिन तभी जादुई पेड़ ने महसूस किया कि उसकी रक्षा करने वाली चिड़ियां फंस गई हैं। पेड़ ने सोचा कि उसे अपनी शक्तियों का उपयोग करके चिड़ियों को बचाना होगा और काला को रोकना होगा। पेड़ ने अपनी शक्तियों को जागृत किया और एक बारीक सुनहरी धारा बहनी शुरू हो गई, जो पेड़ की रक्षा के लिए तैयार हो गई। सुनहरी धारा ने जाल को छूते ही उसे जादुई रूप में बदल दिया और जाल को खोलने लगी। चिड़ियां धीरे धीरे जाल से बाहर आ गईं और वे बहुत जल्दी अपनी ताकत को पुनः प्राप्त कर पाईं। काला, जो कि चिड़ियों के फंसने से संतुष्ट हो चुका था, जब उसने पेड़ की सुरक्षा को देखी तो उसे बहुत गुस्सा आया।
उसने अपनी पूरी ताकत लगाते हुए पेड़ पर हमला कर दिया। चिड़िया, जो अब स्वतंत्र हो चुकी थीं, ने अपनी सामूहिक शक्ति का प्रयोग किया। उन्होंने काले पर हमला किया और उसकी हर चाल को नाकाम कर दिया। काला, जो अब परेशान और थका हुआ था, ने अपनी हार मान ली और वहां से भाग खड़ा हुआ। पेड़ और चिड़ियां खुश हो गईं और उन्होंने मिलकर जश्न मनाया। इस घटना के बाद tuni chidiya और जादुई पेड़ और भी सशक्त हो गए। चिड़ियां अब और भी सावधान और मेहनती हो गईं और पेड़ की सुरक्षा को पहले से भी अधिक महत्व देने लगीं। गांव वाले भी इस घटना से सीख लेकर अपनी प्रकृति और वन्य जीवों की रक्षा करने के प्रति जागरूक हो गए। समय बीतता गया और जादुई पेड़ और tuni chidiya हमेशा की तरह स्वस्थ और खुशहाल रहे। उनकी कहानियां गांव में पीढ़ी दर पीढ़ी सुनाई जाती रहीं और जादुई पेड़ की रक्षा के लिए किए गए प्रयासों की गूंज हर दिल में बसी रही।